पानीपत में किसानों के समर्थन में उत्रे बार एसोसियेशन के सदस्य जिला बार एसोसियेशन के उपायुक्त के माध्यम से ग्यापन सौपकर क्रिशी बिल वापस लेने की मांगी बार एसोसियेशन के प्रधान शेर सिंख खर्म ने कहा क्रिशी बिल नहीं है किसानों के हक में बार एसोसियेशन ने कहा पानीपत के सबी अधिवक्ता किसानों के साथ हर लड़ाई में देंगे सहयोग बार एसोशेशन का कोई भी सदस क्रिशे बिलो में खामियों बारे प्रधानों को नहीं बता सका बारे प्रधानों को देखते हुए इस पर जल्दी से जल्दी कारवाई करके इसके समश्या और समादान करना चाहिए ताकि किसानों की समश्या दूर हो और ये देश पर गत्ति कारवाई शेर सिंग परदान जिला बार एसोशेशन पाहिए अर अपना समान लेगा था एक कुंटल दूर पांप पचास किलो चिन्नी और दो किलो चाहिए कल अकेले गए था दो साथ हैं और दूसरी मां आप ता अरज यू करूं आपने श्वाल पूच्छा है अब इसमें क्या दोश है इसमें क्यों से मत बनियांदा आप पढ़े लेक्याद में आप यो बतादे हो कुण के हिसमें एक कुण बतादे हो हम इना वी गया पना वाप करने के लिए बनाई गई है और कंपनी लाम है कोई भी कानून उठा करके देख लो कोई ऐसा कलाज नहीं है कि अगर फसल खराब होगी एक्ट ऑफ गोड से किसी बारिश से या किसी तुफान से ओला वरिस्ट्री से उनके किसान के इसक्योर नहीं है वो कॉंट्रेक्ट से ब जहां तकी इंस्योरेंस का प्रोवीजन है MSP minimum sport price और इस देश का दुर्बाग्या है कि जब MSP जब रखी जाती है जब किसान की जमीन या जब किसान की फसल निलाम होती है और निलामी का मतलब है कोई खरीदार नहीं होता तो सरकार स्पोर्ट के लिए कहती है ताके खिती हर प्रोवार्ग बचा रही और इस देश का एक्रिकल्चरिस 55% है और वो एक देश के साधन संपान का सरोत का और उसकी बोतिकी का उपजाओ का 55% व्यक्ति एक सरीर में पराण की तरह होता है अगर उसके पराण चीन लिए जाए तो देश की व्यवस्ता चर्मरा जाएगी ताज़ा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन धबाना न भूलें